हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है दीपक चौरसिया और आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। iOS 17.2.1 मेरे आईफोन 14 प्रो में कैसा चल रहा है रिव्यू करने जा रहा हूं। सो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को ऑन रखना ताकि जब मैं नेक्स्ट वीडियो डालूँ उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुँच जाए। गाइज़ ये अपडेट मेरे जो आईफोन 14 प्रो में है ना, बहुत ही सही तरीके से काम कर रहा है। कोई अभी तक फ़िलहाल जो है मुझे प्रॉब्लम जो है वो बड़ी मेजर प्रॉब्लम जो है वो नहीं हो रही है। यहाँ पर क्या कुछ सही तरीके से चल रहा है, चलिए उसके बारे में बात करते हैं। पहले बात करेंगे गाइस इस अपडेट के परफॉर्मेंस की कि परफॉर्मेंस कैसी है। आईफोन 14 प्रो में इस अपडेट में काफ़ी बेहतर परफॉर्मेंस जो है वो मिल रही है। मुझे लग रहा था यहाँ पे जब सीपीयू स्कोर्स हैं, इनके जो बेंचमार्क्स हैं काफ़ी कम हो गए थे। मल्टी कोर 7000 था और अभी जो सत्तावन सौ रह गया था, काफ़ी कम हो गया था, तो मुझे लग रहा था कि परफॉर्मेंस कम हो जाएगी। लेकिन जीपीयू स्कोर्स जो है वो आपको है वो भी थोड़े से बढ़े हुए थे। पहले था बाईस हज़ार सात सौ पचासी, बाद में बाईस हज़ार नौ सौ छियानवे, मतलब जो अपडेट आया था आज 17.2.1, तो उस अपडेट में जो जीपीयू स्कोर्स है इनके बेंचमार्क्स थोड़े बढ़ गए थे। तो ओवरऑल जो परफॉर्मेंस है गाइस, मुझे लग रहा था कम होने वाली, बट ऐसा नहीं है। परफॉर्मेंस आपको सेम टू सेम पिछले अपडेट की तरह ही मिलने वाली है। यहाँ पर बिल्कुल भी आपको कम परफॉर्मेंस महसूस नहीं होने वाली है। बात करें गाइस यहाँ पर कनेक्टिविटी की, तो कनेक्टिविटी भी बहुत ही सही तरीके से काम कर रही है। पहले कुछ प्रॉब्लम्स थी, कुछ कुछ आईफोन्स में कुछ लोगों के साथ हो रहा था कि उनको बात करने में नेटवर्क का प्रॉब्लम हो रहा था, आवाज़ सही से नहीं आ रही थी, तो ऐसा कुछ प्रॉब्लम्स जो है मैं फेस नहीं कर रहा हूँ इस अपडेट के बाद। तो कनेक्टिविटी प्रॉब्लम मैं कहूँगा अभी तक अगर कुछ थी छोटी मोटी तो वो फिक्स हुई है। यहाँ पर सब तरीके से सही जो है काम कर रहे हैं। बात करें विजेट्स की, तो वेदर वाले विजेट का क्या हाल है आप लोगों को पता है, काफ़ी सालों से सही डाटा शो नहीं करता है, तो कभी-कभी ये प्रॉब्लम होती है। लेकिन ये जो गायब होने की सिलसिला था पहले, वो अभी जो है नहीं हो रहा है। मतलब जो विजेट्स हैं गायब नहीं हो रहे, ऐप क्रैशिंग वगैरह देखने को नहीं मिल रही है। खासकर ये सब चीज़ मैं जो है यूट्यूब पे ज़्यादा जो है फेस करता हूँ, और ये I think YouTube का ही बग है, अपडेट का कोई लेना देना नहीं है। बट वैसा कुछ जो है मैं अभी फेस नहीं कर रहा हूँ। जो यूट्यूब का क्रैशिंग ऐप था, क्रैशिंग सिस्टम था, वो भी अभी जो है सही होता हुआ नज़र आ रहा है। बात करते हैं मेन चीज़ की, बैटरी हेल्थ की। 87% बैटरी हेल्थ है और बैटरी बैकअप है कैसा, चलिए आपको मैं दिखाता हूँ। दो घंटे पहले 91% फ़ोन को चार्ज किया था और अभी फ़ोन में बैटरी है 74%। 12 बजे चार्ज किया था, दो घंटे में इस फ़ोन की जो बैटरी है करीब 20 से 22% के आसपास जो है, सॉरी 20% के आसपास जो है वो ड्रेन हुई है। दो घंटे में 20% बैटरी का ड्रेन होना बहुत ही कॉमन सी बात है और पिछले दो घंटे से ये फ़ोन कंटिन्यू जो है यूज़ हो रहा है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो इंस्टाग्राम 34% बैटरी यूज़ किया है। बात करें दो घंटे आठ मिनट फ़ोन को जो है इंस्टाग्राम को चलाया गया है। तो यहाँ पे मैं ओवरऑल कह सकता हूँ कि बैटरी बैकअप ठीक ठाक मिल रहा है, बट ऑटोमेटिक जो बैटरी ड्रेन है वो थोड़ी सी ज़्यादा मुझे लग रही है हो रही है, जो कि नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जो 17.2 का स्टेबल अपडेट था उसमें बैटरी बैकअप सच में गाइस बहुत ही अमेजिंग था, बैटरी बैकअप बहुत अच्छा मिल रहा था। मुझे उससे थोड़ी सी कम बैटरी जो है बैकअप मिल रहा है। बट जो है गाइस एप्पल ने इस अपडेट में कई कंट्रीज़ में बैटरी का प्रॉब्लम जो है वो फिक्स किया है, बट इंडिया के लिए ये चीज़ अभी नहीं है। पता नहीं ऐसा क्यों करता है एप्पल। काफ़ी सारे जो है लीक्स में आप लोगों ने देखा होगा फ़ोटोज़ जो है निकल के आई थी कि जो है चाइना का शायद अपडेट था, उसमें जो है बैटरी ड्रेन का प्रॉब्लम एप्पल ने फिक्स किया है, शायद वो आईफोन 15 सीरीज़ के लिए होगा, बट किसी भी आईफोन के लिए वो ऐसी कोई जो है चीज़ें अपडेट होती हैं तो मेरे हिसाब से इंडिया में भी देनी चाहिए। पता नहीं ऐसा क्यों कर रहा है एप्पल। सो गाइस यहाँ पर बैटरी बैकअप मुझे लग रहा है पहले के मुकाबले थोड़ा सा कम मिल रहा है, मुझे ऐसा जो है महसूस हो रहा है। बाकी आपकी क्या राय है मुझे नीचे कमेंट्स में लिखकर बता सकते हैं। काफ़ी लोगों को स्टोरेज से रिलेटेड प्रॉब्लम हुई थी, बट मेरे फ़ोन में स्टोरेज का कोई भी पंगा नहीं है, सारा कुछ सही तरीके से है। देख सकते हैं 17.2.1 का जो डाटा है 11.18 है और सिस्टम डाटा 5.5 जी बी के नीचे ही है। तो ये जो है नॉर्मल सी बात है, इसमें घबराने वाली कोई बात है ही नहीं गाइज। तो यहाँ पे ओवरऑल कहूँगा जो ये सारी चीज़ें ठीक ठाक है, बट बैटरी बैकअप उतना बेहतर नहीं है जितना मुझे लग रहा था होना चाहिए, क्योंकि 17.2 का बैटरी बैकअप काफ़ी अमेजिंग था, बहुत ही बढ़िया मिल रहा था, बट ये अपडेट करने के बाद थोड़ा सा बैटरी का प्रॉब्लम जो है मुझे हो रहा है। सो गाइज़ आप मुझे बताइए आपके फ़ोन में प्रॉब्लम हो रही है फिर नहीं हो रही है। बाकी अगर बात करूँ ये अपडेट आपको करना चाहिए फिर नहीं करना चाहिए, मेरे हिसाब से इसको अवॉइड कर दो, कोई बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट ये था नहीं। बाकी अगर आपने कर लिया है तो मुझे नीचे कमेंट्स में लिखकर बता सकते हैं कि आपके आईफोन में कैसा जो है ये परफॉर्मेंस दे रहा है ये अपडेट। सो गाइज़ ये थी मेरी वीडियो। अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। मैं मिलता हूँ अब आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।